Hello everyone, in this video we will discuss aspect of language book unit number two जिसका नाम है हिस्ट्री ऑफ English language. और हिस्ट्री ऑफ English language की जब हम बात करते हैं तो इसको दो तरीके से डिटरमाइन करते हैं जो हिस्ट्री है उसको लैंग्वेज की। पहला है हमारा internal और दूसरा है हमारा external. But we will discuss both the terms after that. उससे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि जो लैंग्वेज है या जो कम्युनिकेशन है उसका क्या रोल होता है एज ए सोशल एनिमल और you can say that as a human beings. So all social animals communicate with each other from bees and ants to whale and apes. It means what कि जितने भी लिविंग लिविंग एनिमल्स होते हैं, जो सोशल एनिमल्स होते हैं, वो सब कम्युनिकेट करते हैं, चाहे वो बीज हों, आंट्स हों, वेल्स हों, एप्स हों, एलिफेंट हो, कोई भी एनिमल है, कोई भी बर्ड है, वो सब कम्युनिकेट करते हैं। सबकी अपनी एक लैंग्वेज है, सबकी अपनी एक तरीका है बातचीत करने का। लैंग्वेज तो नहीं बोलेंगे बट एक तरीका है, एक वे है कम्युनिकेट करने। Only humans have developed a language. बाकी कम्युनिकेशन तो सभी करते हैं, जितने भी एनिमल्स हैं, बर्ड्स हैं, इंसेक्ट हैं, बट सिर्फ जो एनिमल्स हैं उन्हीं के पास लैंग्वेज है और उन्होंने ही अपने लैंग्वेज को डेवलप किया है। इनके पास बहुत सारे जो ह्यूमन बीइंग्स हैं, इनके पास बहुत सारे जो इनकी लैंग्वेज है और लैंग्वेज के साथ साथ बहुत सारे साइन हैं, सिग्नल्स हैं जिनका यूज़ ये करते हैं when they communicate with each other. The origin of human language will perhaps remain forever obscure. By contrast, the origin of individual language has been the subject of very precise study over the past two centuries. तो दोनों अलग-अलग बातें हो जाती हैं। एक ये कि किस तरह से जो ह्यूमन लैंग्वेज है उसका ओरिजिन हुआ। अब यहाँ पे जो ह्यूमन लैंग्वेज है वो आपकी हिंदी, इंग्लिश, इन लैंग्वेजेस की बात हो रही है कि किस तरह से डेवलपमेंट हुआ। और दूसरी तरफ बात हो रही है कि जो इंडिविजुअल है, जो कोई भी एक इंसान है, चाहे मैं हूँ, आप हैं, तो आपकी लैंग्वेज का डेवलपमेंट किस तरीके से होता है, आप किस तरह से लैंग्वेज को सीखते हैं स्टेप बाय स्टेप। यहाँ पे दो बातों को डिस्कस किया है। There are about five thousand languages spoken in the whole world. So five thousand language spoken है हमारी वर्ल्ड में। और as, as I discuss you all कि सिर्फ ह्यूमन बींग्स के पास ही लैंग्वेज है, तो आप इसका अमाउंट भी बहुत ज़्यादा है, फाइव थाउजेंड बहुत ज़्यादा एक अमाउंट होता है कि इतनी लैंग्वेजेस हैं। लेकिन जो लोग हैं हम बहुत फ्यू लैंग्वेजेस से फैमिलियर होते हैं। क्यों? क्योंकि जो हमारी कंट्री है वहाँ पे जिस तरह की लैंग्वेज बोली जाती है वही हमें आती है। ये सारी बातें हो जाती हैं। अब अगर हम बात करें कि जो लैंग्वेज है उसकी अप्रोच और सोर्स कौन-कौन से हैं, जो लैंग्वेज है उसकी जो हिस्ट्री है, जैसे कि इसका नाम ही है इस चैप्टर का हिस्ट्री ऑफ English language. तो सबसे पहले अगर बात आती है कि हिस्ट्री की, तो किसी भी चीज़ की हिस्ट्री का क्या मतलब है, means the study of past. Simply अगर बोलें तो स्टडी ऑफ पास्ट क्या होता है, आपका हिस्ट्री होता है। लेकिन अब इंग्लिश की हिस्ट्री का क्या मतलब है, इंग्लिश की हिस्ट्री का मतलब है कि किस तरह से जो इंग्लिश है हमारी वो डेवलप हुई है, ओल्ड इंग्लिश, फिर मिडिल इंग्लिश और फिर मॉडर्न इंग्लिश में, जो अभी भी है हमारा।
तो ये जो डेवलपमेंट है, जो प्रोसीजर है ओल्ड इंग्लिश से मिडिल इंग्लिश, मिडिल से मॉडर्न में, ये क्या है एक तरह का? एक पाथवे कह सकते हैं। और ये जो स्टडी होती है, हम पढ़ते हैं कि ओल्ड इंग्लिश में क्या था क्या नहीं है, तो वो भी क्या है, इंग्लिश की हिस्ट्री है। अब हम बात करते हैं in simple word, history is a narration of what actually happen because what actually happen before in past of events related to something. अब समथिंग यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, because अगर सिर्फ हिस्ट्री की बात कर सक कर रहे हैं तो हिस्ट्री तो ज्योग्राफी की भी होती है कि पहले कुछ था, पहले कुछ प्लैनेट्स थे, फिर बाद में कुछ आए, फिर कुछ चले गए, एग्जिस्टेंस उनकी नहीं रही। यहाँ पे हिस्ट्री की भी बात हो सकती है कि पहले कुछ राजा थे, वो फिर चले गए, ठीक है, उनकी डेथ हो गई। हिस्ट्री हमारी हिंदी की भी हो सकती है कि जो हिंदी लैंग्वेज है उसमें किस तरह के अल्फ़ाबेट्स थे, कुछ भी हो सकता है हिस्ट्री में। लेकिन पर्टिकुलरली जो ये जो हमारा इंग्लिश का चैप्टर है, ये जो हमारी यूनिट है, ये हमारी इंग्लिश हिस्ट्री की बात कर रहा है, इंग्लिश लैंग्वेज की हिस्ट्री की बात कर रहा है। We are concern with language, so this is called events related to development of language. And there are two ways to look at the historical development of language. दो तरीकों से हम इसके हिस्टोरिकल लैंग्वेज को देख पाते हैं, और वो दो तरीके कौन-कौन से हैं? वो दो तरीके हैं हमारे इंटरनल और एक्सटर्नल। ये जो दोनों टर्म्स हैं, इसको अगर समझने के लिए आप बॉडी पार्ट के एग्जांपल ले सकते हैं। इंटरनल जैसे कि हमारे बॉडी के अंदर जो ऑर्गन्स होते हैं वो डेवलप होते हैं, और एक्सटर्नल जो हमारा बॉडी के बाहर का इन्वायरमेंट होता है वो भी हमारा जो बिहेवियर होता है वो उससे भी अफेक्ट करता है। यहाँ पे लैंग्वेज के इंटरनल और एक्सटर्नल पार्ट का क्या मतलब है? जो इंटरनल हिस्ट्री है, internal history of language refers to the historical development of its linguistic and structure form. किसके स्ट्रक्चर में क्या बात की गई है? इंटरनल मतलब कोई भी लैंग्वेज है उसके अंदर जो उसका स्ट्रक्चर है, जो उसका फॉर्म है वो कैसा है। वो लिंग्विस्टिक साउंड्स, जो उसके साउंड्स हैं, जो उसका प्रोनाउंसिएशन साउंड है वो कैसा है। स्ट्रक्चर, वोकैबुलरी, कि कोई भी लैंग्वेज है उसके अंदर कितनी वोकैबुलरी है, ये उसका क्या है, इंटरनल पार्ट होता है। And other categories trace the evolution of the language. Evolution means होता है चेंजेस, जो टाइम टाइम पे जो चेंजेस हुए हैं वो सब क्या आते हैं लैंग्वेज के इंटरनल पार्ट में आते हैं। हम किसी भी लैंग्वेज की हिस्टोरिकल अगर डेवलपमेंट की बात करते हैं तो उसका जो इंटरनल पार्ट होता है वो यही होता है। और जो इवोल्यूशन ऑफ चेंजेस है या इवोल्यूशन ऑफ लैंग्वेज है, यहाँ पे ये चीज़ें मेंशन होंगी जो आपकी ओल्ड इंग्लिश थी, तो मिडल इंग्लिश है और जो मॉडर्न इंग्लिश है। It can also be studied from the view point of of geographical and ये जो जोग्राफिकल या दूसरे एरियाज़ होंगे वो हमारे एक्सटर्नल में आ जाएंगे।
अब अगर हम बात करें external की, the external history of a language is the history of its speaker as their history affects the language they use, कि जिस तरह से वो यूज़ करते हैं वो उसका क्या इफ़ेक्ट पड़ता है। और इसके अंदर कौन कौन से फैक्टर्स आते हैं अगर हम उनकी बात करें, the land where they live. अब जो हम यूज़ करते हैं लैंग्वेज, तो internal हिस्ट्री क्या हो गई उसकी कि उसके अंदर किस तरह का स्ट्रक्चर है, किस तरह का साउंड है, किस तरह की वोकेबलरी है, प्रोनाउंसिएशन है, तो ये सारा हो गया उसका internal. और external क्या होगा, अगर मैं यूज़ कर रही हूँ दैट जो वहाँ जहाँ मैं रह रही हूँ वहाँ का लैंड एरिया कैसा है, their migration, their wars. Wars मतलब अगर कोई लिटरेचर लिखा गया है, कोई वर्क लिखा गया है, वहाँ पे वॉर हुए हैं, तो वहाँ पे जिस तरह के वर्ड्स का सिलेक्शन होगा, जिस तरह से उसको प्रेजेंट किया जाएगा, वो उस इवेंट को प्रेजेंट करेगा। इसके साथ इसके अंदर government, art, science, economic, technology, ये सारी चीज़ें जो रिलीजन हो गया हमारा, फिलोसफिकल व्यूज़ हो गया, trade, commerce, marriage, custom, family patterns, ये सब क्या है, ये हमारे external है, लैंग्वेज का external पार्ट होता है। कि अगर हमें लैंग्वेज के हिस्टोरिकल डेवलपमेंट ऑफ लैंग्वेज को जानना है तो external पार्ट क्या होता है हमारा, यही सब होता है। internal की अगर बात करें तो जिसके अंदर सेंटेंस मेकिंग आ जाती है, प्रोनाउंसिएशन, वोकेबलरी, जिस तरह से आप उसको बोलेंगे। और external में जैसे कि अगर आप मैरिज कस्टम की बात करते हैं तो यहाँ पे लैंग्वेज का क्या रोल है। सपोज़ जो आपका ट्रेडिशन है, आप बंगाल से बिलोंग करते हैं, तो बंगाल से बिलोंग करते हैं तो आपका मैरिज कस्टम जो होगा वो भी बंगाली होगा। तो बंगाली मैरिज कस्टम है तो वहाँ पे कुछ रीति रिवाज अलग होंगे, जो वर्ड्स होंगे वो अलग होंगे। तो ये क्या है, ये लैंग्वेज डेवलपमेंट का अगर हम बात करें, हिस्टोरिकल डेवलपमेंट का, तो ये इसका external फैक्टर हो जाता है। सेम एज फैमिली पैटर्न कि किस तरह की फैमिली है आपकी। यहाँ पे फैमिली पैटर्न से मतलब है न्यूक्लियर फैमिली है, जॉइंट फैमिली है, तो वो सारी चीज़ें भी इफ़ेक्ट करती है हमारी लैंग्वेज को। ऐसा बोला जाता है कि जो जॉइंट फैमिली होती है वहाँ पे जो बच्चे का वोकेबलरी है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। और उसका रीज़न क्या होता है, क्योंकि घर में मेंबर्स ज़्यादा होते हैं और हो सकता है सबके ऑफिस जाने का, स्कूल जाने का, कॉलेज जाने में वो अलग-अलग लैंग्वेजेस को सीखते हैं और घर में बच्चा उन सभी लैंग्वेजेस को सुनता है और जितनी लैंग्वेजेस को कोई भी जो बच्चा है वो सुनता है उतनी ही लैंग्वेजेस में वो कमांड कर पाता है, उतनी ही लैंग्वेज में वो एक्सपर्ट बन जाता है। कुछ फैमिलीज़ में बच्चे छोटे होते हैं लेकिन वो तीन से चार लैंग्वेजेस को बोल लेते हैं, तो उसका रीज़न यही है। इसके बाद इसमें बात की गई है जितने भी स्पोर्ट्स हो गए, रिक्रिएशंस हो गए, ये जो आप इंजॉयमेंट के लिए करते हैं, ये सारा भी इसका external पार्ट में इन्वॉल्व होता है। अगर हमें हिस्ट्री को जानना है लैंग्वेज की तो हमें internal और external दोनों को जानना होगा। अगर बिल्कुल शॉर्टली बोलें तो जो internal है वो किसी भी लैंग्वेज के अंदर जो उसकी लिंग्विस्टिक साउंड्स हैं, किसी वर्ड को कैसे प्रोनाउंस करेंगे, लैंग्वेज जो वर्ड्स है उसका क्या स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चर क्या आ जाएगा इसमें, जैसे कि अगर हम ग्रामर की बात करें तो कहाँ पे सब्जेक्ट यूज़ होगा, वर्ब यूज़ होगा, एडजेक्टिव यूज़ होगा, तो ये सब क्या है, ये इसका एक स्ट्रक्चर है। पैराग्राफिक फॉर्म में लिखेंगे या नहीं लिखेंगे, तो ये उसका स्ट्रक्चर है और ये सारा internal में आता है। और external में हमने एक्वायर कर लिया, हमें सब कुछ आता है, तो जो बाहर का इन्वायरमेंट है, चाहे आपका नेबरहुड हो, आप कहीं दूसरी जगह पे जा रहे हैं, आप गवर्नमेंट ऑफिस में काम करते हैं, प्राइवेट ऑफिस में काम करते हैं, जो इकोनॉमिक स्टेटस है वो, टेक्नोलॉजी जो है वो, ये सारी चीज़ें इन्फ्लुएंस करती हैं हमारे डेवलपमेंट को और हिस्ट्री ऑफ English language को। इसके अंदर अगर हम सोर्सेज की बात करें कि जो हमारा हिस्ट्री ऑफ ये जो English language है, इसके हमें सोर्सेज कहाँ से मिलते हैं, तो ऑक्सफोर्ड English डिक्शनरी है जिन्होंने डिफाइन किया है पहले तो हिस्ट्री को अ रिलेशन ऑफ इंसिडेंट्स। इन्होंने क्या बोला है कि जो हिस्ट्री है वो क्या है, अ रिलेशन ऑफ इंसिडेंट्स, कि जितने भी इंसिडेंट्स हो गए हुए उनको आपस में जो एक लिंक बनता है, एक रिलेशन बनता है, उसी को बोलते हैं history. A written narrative constituting a record in order of time और इम्पोर्टेंट और पब्लिक इवेंट्स। कोई भी ऐसी बुक, कोई भी ऐसी चीज़ जहाँ पे इवेंट्स को एक ऑर्डर में रखा जाता है, एक टाइम के ऑर्डर में रखा जाता है, उसी के अकॉर्डिंग उसे अरेंज किया जाता है, जो किसी भी पर्टिकुलर कंट्री से बिलोंग करता हो, पीपल से बिलोंग करता हो या इंडिविजुअल से बिलोंग करता हो, उसी को बोला है history. The formal record of past specially of human affair और एक्शंस, इसको भी बोला गया है हिस्ट्री। और ये जो डेफिनेशंस हैं ये ऑक्सफोर्ड English डिक्शनरी के अकॉर्डिंग है कि कोई भी फॉर्मल रिकॉर्ड जो पास्ट से रिलेटेड है और ह्यूमंस की अफेयर, मतलब जो वो काम करते हैं उनसे रिलेटेड है या फिर एक्शन से रिलेटेड है, उनके रिचुअल्स, उनके कल्चर, इन सब चीज़ों से रिलेटेड है, तो वो उसे किसमें कंसिडर किया जाएगा, हिस्ट्री ऑफ लैंग्वेज में कंसिडर किया जाएगा। हिस्ट्री ऑफ लैंग्वेज को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। सो वो कंप्लीट आएगा आपका ओल्ड English, मिडिल English और मॉडर्न English. इस पे सेपरेट वीडियोज़ हैं, आप प्लेलिस्ट में।